नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रदीप कौशिक और आप देख रहे हैं India News 16। जैसा मैंने अभी आपको वीडियो दिखाया था खुडाना गांव में और सबसे कम उम्र की बेटी सरपंच बनना, बेटी जो है खुडाना की बहन मेरी मेरे साथ है, उनकी जो मन की बातें हैं वो मैं आप तक शेयर करूंगा। उससे पहले मैं चाहूँगा आप इस वीडियो को शेयर कर दें ताकि पूरे हरियाणा में ये वीडियो पहुंच सके और सबको पता लगे कि जो फतेहाबाद ने रिकॉर्ड बनाया था वो अब महेंद्रगढ़ ने बनाया है और महेंद्रगढ़ का गांव है खुडाना, जो काफ़ी बार सुर्खियों में रहता है, जहां लगातार महापंचायत आईएमटी को लेके होती रहती है। तो बने रहें India News 16 के साथ। तो नाम तो पूछने की ज़रूरत नहीं है, आज कैसा महसूस हो रहा है वो बताएं सर।
अच्छा लग रहा है आज।
कितना?
बहुत अच्छा।
अच्छा, रिजल्ट आया था रात को, कितने बजे लगभग आया था?
नौ बजे के आसपास आया था।
नौ के आसपास। जब छः बजे वोटिंग बंद हुई और नौ बजे तीन घंटे कैसे निकले थे?
स्ट्रेस में थे लेकिन निकल गए।
किस किस को स्ट्रेस था? मम्मी पापा भाई बहन, आपको कितना?
सभी को था।
सभी को था।
हम्म।
क्या चल रहा था माइंड में कि कितने वोट मिलेंगे, कितने वोटों से जीत होगी, कहीं हार न हो जाए?
चल तो रहा था सब कुछ।
सब कुछ था।
हाँ।
फिर लास्ट में क्या आया?
लास्ट में टू फोर्टी फोर वोटों से जीत गई।
248 से।
हम्म।
आप अंदर ही होंगे स्कूल के अंदर ही, वहाँ पे पोलिंग बूथ पे?
नहीं, बाद में गई थी।
बाद में। तो कैसा उत्साह था गांव में, परिवार में?
बहुत ज़्यादा उत्साह था गांव में भी, परिवार में भी।
अच्छा, सुनने में आया कि आप सबसे कम उम्र की बेटी बनी है जिन्होंने सरपंच बनने का खिताब हासिल किया है, तो कितनी उम्र आपकी है?
21 साल एक महीना।
एक महीना, तो 21 साल और सिर्फ 30 दिन, यही है।
हम्म।
अच्छा, बताया जा रहा है कि भाई ये रिकॉर्ड पहले कहीं बाहर था, ये रिकॉर्ड यहाँ महेंद्रगढ़ के गांव खुडाना में आया, इसके पीछे क्या रीज़न रहा, कैसे आपने सोच बनी? पापा ने कहा, मम्मी ने कहा, आपने क्या सोचा सरपंची को लेके?
पापा एक डॉक्टर हैं और समाज सेवी भी हैं, तो मैंने सोचा कि मैं भी समाज सेवा करूं और मैं डॉक्टर डॉक्टर की भी पढ़ाई कर रही हूँ, बीएमएस कर रही हूँ, तो मैं डॉ वैसे भी समाज सेवा सेवा करूँगी और डॉक्टर बन के भी।
अच्छा, डॉक्टरी की पढ़ाई के साथ साथ कैसे मैनेज करें, क्योंकि डॉक्टर की पढ़ाई तो वैसे ही मुश्किल होती है, नशे ढूंढते रह जाते हैं डॉक्टर तो।
मुश्किल कुछ भी नहीं है, कैपेसिटी होनी चाहिए बस।
मुश्किल कुछ भी नहीं है, ध्यान से सुनना, मुश्किल कुछ भी नहीं है। उम्र सिर्फ 21 साल एक महीना है, सरपंच का किताब सर पे रखा है, दूसरी तरफ लोगों को इंजेक्शन लगाने को तैयार है। कौन सा ईयर चल रहा है अभी?
अभी तो फर्स्ट ही चल रहा है।
अच्छा अच्छा, कौन, कौन से डॉक्टर की पढ़ाई चल रही है वैसे?
बीएमएस।
बीएमएस। तो पापा भी डॉक्टर थे, आप भी डॉक्टर बनोगे, परिवार का क्या कुछ स्टेटस है?
परिवार में बहन भी नीट की कोचिंग कर रही है।
अच्छा, सुनने में आया था आपने भी नीट की तैयारी की थी, एग्ज़ाम दिया था, कितने मार्क्स मिले थे?
हाँ, कोचिंग का, अ, सही ठीक ठाक आए थे।
ठीक ठाक आए थे, बताने लायक नहीं आए।
हम्म।
<laughs> तो फिर एडमिशन नहीं हो पाया, तभी कहाँ एडमिशन चल रहा है अपना?
हाँ। अब नारनौल में ही चल रहा है।
नारनौल में ही चल रहा है। तो वो पढ़ाई किस प्रकार से डिस्टर्ब तो नहीं होगी अभी?
नहीं, डिस्टर्ब नहीं होगी।
जब पहली बार जब पता चला था कि भाई लेडीज सीट आई है गांव में सरपंच की, पापा ने आपको क्या बताया कि बेटी इस प्रकार से, क्योंकि मम्मी तो पढ़ी लिखी नहीं थी टेंथ, तो कैसे बताया आपको?
हम्म। पापा ने बताया नहीं, मैं फिर पापा पापा ने बोला और मैं मैं तैयार हो गई। और
कैसे, किसी तरीके से खबर आई होगी, जैसे शाम को घर पे मीटिंग होती है, क्या कुछ चल रहा है, तो पापा ने क्या कहा, बेटी ये करेंगे ऐसे करें, तो क्या कुछ कहा?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं कहा। फिर मुझ में भी समाज सेवा करने की भावना थी, तो फिर मैंने बोल दिया हाँ ठीक है, मैं मैं कर लूँगी सर।
मैं बनूंगी सरपंच।
हम्म।
फिर ये कितने दिन का गैप रहा जब आपने कहा कि मैं बनूंगी सरपंच, और इलेक्शन के दिन का कितने दिन का गैप था लगभग?
कम से कम बीस दिन का।
बीस दिन का था। तो फिर बीस दिन किस प्रकार से मेहनत की गांव में?
हम्म। रोज प्रचार के लिए जाती थी सभी मम्मी पापा मम्मी पापा वगैरह के साथ, वहाँ पर लोगों का आशीर्वाद लेती सभी का।
अच्छा, गांव में बूढ़ी महिलाओं से भी मिले होंगे, अपनी उम्र की बच्चियों से भी मिले होंगे, और गांव में बुजुर्ग लोगों से मिले होंगे, क्या कुछ उनका रिस्पॉन्स था?
हाँ। हाँ। उनका अच्छा रिस्पॉन्स था, सभी मुझसे मुझसे प्रोत्साहित मुझे प्रोत्साहित कर रहे थे और आगे बढ़ने के लिए बोल रहे थे।
काफ़ी लोगों ने, माताओं ने कहा होगा भैया कहीं की छोरी से पूछी थी, <laughs> कहा होगा ना?
हाँ का। हाँ।
फिर क्या कहा कि भाई मैं सरपंच के पद के लिए खड़ी हूँ, गांव में क्या क्या करवाऊंगी, बातें तो कही होंगी सबको, क्या क्या कहा था वो पॉइंट्स?
हाँ। हाँ। वो पानी की समस्या की कहा था उन्होंने, तो मैं बोली मैं करवा दूँगी, और रोड वगैरह की, और जे नाली वगैरह में गंदा पानी है वहाँ पे जाली वगैरह लगाने के लिए, और बिजली वगैरह।
बिजली की समस्या भी है। अच्छा, एक बात मेरे को समझ में नहीं आती आपके गांव में, मैं काफ़ी बार रोड से यहाँ आता हूँ, एक तो रोड बहुत अच्छा है एक सौ अड़तालीस भी, दूसरी बात यहाँ आते हैं तो पता ही नहीं चलता खुडाना कहाँ है, कौन सा है।
हाँ, वो मेन गेट लगवाने के लिए मैं प्रयास करूँगी पूरा पूरा।
अच्छा अच्छा, क्या लिखे लिखेंगे आप उस पर फिर?
हमारे गांव खुडाना में आपका स्वागत है।
सरपंच का नाम क्या रहेगा वहाँ?
अंजू तंवर।
अंजू तंवर। अच्छा, अंजू तंवर नाम है। अच्छा, उस पर पीछे डॉक्टर कब लग जाएगा, कितने दिन बाद लग जाएगा?
अभी तो नहीं, सरपंच पूरा होने से पहले ही लग जाएगा।
लग जाएगा, मतलब हो जाएगा सरपंच डॉक्टर अंजू तंवर।
हम्म। अंजू तंवर।
कितनी खुशी मिलेगी जब ये पूरा नाम कंप्लीट होगा?
बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी।
अच्छा, एक और सबसे बड़ी बात होती है, यंग एज होती है 20-22 साल की उम्र में बच्चे सोच नहीं पाते क्या करना है। बहुत से आजकल जनरेशन ऐसी है क्योंकि मोबाइल हाथ में रहता है, पता नहीं क्या क्या देखते रहते हैं।
हाँ।
तो आपने कैसे डॉक्टरी करने का, फिर सरपंच में, क्योंकि परिवार में घुल मिल के रहे, तो बहुत से बच्चे तो मोबाइल में लगे रह जाते हैं, कैसे ये ग्रोथ कैसे हुई माइंड की?
मुझे मोबाइल चलाने का इतना इंटरेस्ट नहीं रहा कभी।
इंटरेस्ट ही नहीं रहा। मतलब जो 99% बच्चों में होता है वो इस बहन बेटी में नहीं है। सभी को मोबाइल चाहिए, अपने को नहीं चाहिए।
नहीं, इंटरेस्ट नहीं रहा कभी।
अच्छा, कभी यूजफुल होता है कोई चीज़ हो देखने तभी यूज़ करते हैं।
हाँ।
तो अभी गांव में आप घूमे हैं, पिछले 20 दिन तो घूमे ही हैं, अब ज़्यादा नहीं तो 20 दिन में क्या समस्याएं आपको लगी भी गांव में यहाँ पानी की टंकी होनी चाहिए, यहाँ कुआं होना चाहिए, ये नाली साफ होनी चाहिए, ये ब्रेकर है, ये बड़ा है, यहाँ गाड़ी नीचे लग जाती है, क्या क्या समस्याएं सामने आई?
हाँ। सबसे पहले तो ये मेन रोड ही ख़राब है, ये सही करवाना होगा।
पूरा ख़राब है, उसके बाद
पूरा ही ख़राब है। यहाँ पे गंदा पानी भरा हुआ है, वो भी साफ़ करवाना होगा। और हाँ, मच्छर वगैरह आते हैं।
बीमारियां फैलती होंगी,
और और पानी पानी की भी समस्या।
पीने के पानी की समस्या भी है।
हाँ, यहाँ पे हमारे गांव से एक ढाणी है मांजोला, वहाँ पे पानी की बहुत समस्या है।
अच्छा, अपने गांव की ढाणी है।
हाँ।
तो ढानियों में भी गांव कितने वोट हैं गांव में, लगभग कितनी पोलिंग हुई थी?
पोलिंग पोलिंग थी पंद्रह सौ।
1500 की समथिंग।
हम्म।
अपने को कितने वोट मिले?
अपने को मिले थे तेरह सौ शायद।
1300, मतलब एक तरफा ही चुनाव हो गया फिर तो। कितने कैंडिडेट खड़े थे?
सात।
7 कैंडिडेट थे। तो कहा जाता है कि भाई जो उम्र दराज व्यक्ति होता है, जिसे अनुभव ज़्यादा होता है, लोग उसको तवज्जो ज़्यादा देते हैं, इंपॉर्टेंस देते हैं। लेकिन छोटी बच्ची को, जिसको बहुत सी बातों का ज्ञान भी अभी नहीं हुआ है, कैसे मनाया लोगों को आपने कि भाई मेरे को वोट दो, मैं ये जो पानी भरा है गंदा इसको साफ़ करवा दूंगी, यहाँ जो रोड ख़राब है इसको साफ़ करवा दूँ, कैसे मनाया?
मना लिया बस।
मना लिया। थोड़ा सा तो बताए ताकि और भी सरपंच जो युवा है वो सीख पाए।
मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि भाई मैं ये सब कुछ करवा दूंगी और आप देख लेना एक साल बाद।
तो ये बात बताई थी कि मैं रिकॉर्ड भी यहाँ उठा ले आऊँगी फतेहाबाद से,
नहीं, ये नहीं बताई।
ये नहीं बताया। तो भाई रिकॉर्ड आ चुका है खुडाना गांव में। अच्छा, एक सबसे चर्चित गांव रहा है खुडाना आईएमटी को लेके, उसका क्या लगता है?
हाँ।
काफ़ी समय पहले उसका जो सीएम साहब आए थे तो उसका उद्घाटन भी किया था, शिलान्यास कर दिया था, वो अब तक कुछ भी नहीं है वहाँ।
हम्म। हाँ। हाँ, आईएमटी के लिए खट्टर सर आए थे, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है वहाँ पर।
अच्छा, खट्टर साहब के जो सीएम है वो सबसे पहले आपको तवज्जो देंगे क्योंकि आप सबसे कम एज की यंगेस्ट सरपंच आप कहलाएंगे, तो क्या स्पेशल मांग रहेंगी कि भाई मेरा गांव खुडाना है, इसकी मैं सरपंच पहला नागरिक मैं हूं उस गांव की, तो मेरे गांव में ये ये चीज़ें होनी चाहिए, क्या कुछ सोचा है आपने?
एक तो आईएमटी वाला है और शिक्षा को लेकर भी यहाँ पे बहुत समस्या है क्योंकि अपने टीचर्स ही नहीं है स्कूल्स में।
जी, तो महेंद्रगढ़ से दूर भी है तो महेंद्रगढ़ के नज़दीक की जो सुविधाएं वहाँ मिलती हैं उनको यहाँ कन्वर्ट कैसे करवाएंगे?
हाँ।
भाई कॉलेज भी चाहिए, यूनिवर्सिटी चलो बन गई, लेकिन कॉलेज तो गांव में चाहिए, आईटीआई भी होती है, बैंक भी होते हैं, पशु अस्पताल, नागरिक अस्पताल, बहुत सी चीज़ें होती हैं।
पशु और नागरिक अस्पताल तो है लेकिन पश जो नागरिक अस्पताल है उसमें कम से कम बीएमएस डॉक्टर तो होना चाहिए, वो उसमें वो नहीं आते।
बिल्कुल। तो स्कूल की क्या कंडीशन है?
स्कूल में टीचर्स ही नहीं है, बहुत कम है, आधे पढ़ते हैं आधे नहीं पढ़ते।
नहीं है, तो फिर बच्चे कैसे पढ़ेंगे? तो उस पर क्या आप करेंगे आगे जाके फिर?
टीचर्स लेके आने पड़ेंगे और या फिर नहीं हो सका तो मैं खुद भी पढ़ा दूँगी जितना हो सके।
अच्छा, अपनी पढ़ाई दूसरी तरफ सरपंच फिर समय मिलेगा पढ़ाने का?
कोशिश करूँगी समय निकालने का।
अच्छा अच्छा अच्छा, एक बात और पूछना चाहूँगा, जैसे मैं अभी बात कर रहा था यंग जो बच्चे होते हैं मोबाइल में लगना या और नशे की तरफ जाना, लेकिन आप ना आपका तो कुछ अलग ही सिस्टम रहा है, मोबाइल से दूर रहते हो, उन बच्चों को क्या संदेश देंगे?
हम्म। उनको मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप जैसे पढ़ाई कर रहे हैं तो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें या फिर और कुछ काम करें तो उन पर, और फालतू की चीज़ों पर ध्यान कम दें और अपना काम पूरी हिम्मत और हौसले से करें।
महेंद्रगढ़ आप भी जाते हैं क्यों नारनौल आपका कॉलेज है और रोड बहुत अच्छा है, गड्ढों में से बच्चे अच्छे अच्छे निकल के आ रहे हैं, आईएएस भी यहाँ से और टॉपर भी बच्चे रहे हैं सीबीएसई के, नीट के टॉपर भी यहाँ से रहे हैं।
हम्म।
तो क्या आप सीएम साहब को कहेंगे कि जो ये रोड है 148 बी, क्या गुनाह महेंद्रगढ़ के लोगों ने किया है कि भाई ये नहीं बन रहा? पहुंचाओगे कुछ तो वहाँ पे,
मैं सीएम साहब से कहना चाहूँगी कि ये रोड आप जल्दी से सही करवा दें।
ताकि जब यहाँ पे anju tanwer निकले तो गड्ढे नहीं लगने चाहिए, ऐसा तो कहना बनता है भाई।
ज़रूरत सब सभी सेम है, सभी बराबर है।
अभी बेटी जी सभी बराबर कैसे? सरपंच तो आप ही हो, मैं तो सरपंच नहीं हूँ।
तो है तो बराबर ही।
सरपंच की उपाधि बेटी को मिली है और अभी उम्र कम है, अभी ज्ञान कम है, जैसे जैसे गांव में जाएगी तजुर्बा बढ़ता जाएगा और गांव के जो विकास कार्य है वो लगातार आसमान पे होंगे। रोड की समस्या, पानी की समस्या, गंदे पानी के निकासी की समस्या, ये सारी समस्याएं हैं ना। आईएमटी बनवाने तक की जिम्मेवारी बेटी ने ली है कि भाई हम सीएम साहब से कहेंगे कि जो आईएमटी का आपने पत्थर लगाया था उस पत्थर के पीछे भी तो कुछ बनाओ, कुछ कमरे तो बनाओ जहां आईएमटी स्थापित हो सके। तो मैं तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं दूंगा कि आप आगे गांव का विकास करें।
Thank you.
अभी आवाज़ धीरे धीरे आ रही है, आने वाले समय में जब लगातार इनसे बातचीत होगी तो इस आवाज़ की जो धीरे धीरे आ रही इसको तेज भी करवाया जाएगा, क्योंकि बेटी अभी तो परेशान है, लगातार इंटरव्यू चल रहे हैं, एक ही दिन हुआ है, परेशान भी हो रहे होंगे?
नहीं, ज़्यादा नहीं।
ज़्यादा नहीं, तो जिस प्रकार से रिकॉर्ड की बात कर रहे हैं हम, जो फतेहाबाद की बेटी के नाम था, अभी महेंद्रगढ़ के गांव खुड़ाना की बेटी के नाम पे है। सबसे पहले मैंने घर से इनके पिताजी से आपकी मुलाकात करवाई, अभी हम इनसे भी मुलाकात कर रहे हैं, इनके विचार जाने कि कैसे उन लोगों को इन्होंने अपनी तरफ किया कि भाई मेरे को वोट दे, जो इन्हें कि जानते तक भी नहीं थे, क्योंकि बच्ची का ध्यान पढ़ाई की तरफ, पढ़ाई से घर, कॉलेज, स्कूल, यही होता था। अब गांव पूरा क्या, पूरा हरियाणा सीएम साहब तक इनको जानते हैं, क्योंकि सबसे कम उम्र का रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है। क्या सोचते हैं आप इस खबर के बारे में? ऐसी खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और लगातार ऐसी अपडेट्स मैं आपको देता रहूंगा, ताकि सब्सक्राइब करने के बाद वो आपको सबसे पहले मिल सके। लगातार खबरों के लिए बने रहें India News 16 के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।